हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे काइंट्स ओफ प्रोनाउंस बच्चों, पिछली वीडियो में हम चांच चुके हैं कि प्रोनाउं क्या होते हैं प्रोनाउं इस तरह के वर्ड्स होते हैं जो की हम यूज करते हैं नाउन की जगे पर यानि इस तरह के words जो कि हम noun की जगे पर use करें suppose I, we, you, he, she इस तरह के जो words होते हैं यह हम use करते हैं in place of noun noun क्या है? noun किसी का नाम है अब हम इसके लिए एक example लें suppose हम यह कहें कि मीना एक अच्छी लड़की है मीना is a good girl she always her parents यानि वह हमेशा अपने parents को उबे करते हैं उनकी बात मानती है तो यहाँ पर हमने second time जब मीना के लिए दूसरी बात बोली second sentence बोला तो हमने मीना की जगे पर use किया she तो she जो हमने word use किया वह क्या है? pronoun और मीना क्या है? मीना जो है एक name है जो की है noun और she क्या है? pronoun तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि pronoun इस तरह के words होते हैं जो की noun की जगे पर use किये जाते हैं तो pronoun के हमने कुछ words पिछले videos में जाने थे I, we, you, they, he, she, it इस तरह के words होते हैं आज की वीडियो में हम जानेंगे इनके अलावा और कौन-कौन से words इस तरह के होते हैं जो की हम pronoun की तरह जिनको use कर सकते हैं तो इनको हम जानेंगे kinds of pronouns में इनको हमने कुछ parts में डिवाइड किया in words को और वो है हमारी kinds of pronouns तो यहाँ पर हमारा first जो kind है पहला जो pronoun है वो है personal pronouns तो जैसा हम इसके नाम से समझ सकते हैं personal यानि किसी किनी person के लिए जो pronoun यूज होते हों यानि किसी व्यक्ती के नाम के लिए जो pronoun यूज होते हों वो होते हैं आपके personal pronouns तो personal pronoun में सपोज हमने कहा I तो I क्या है हम किसी अपने के लिए सपोज हम अपनी बात करें तो हम अपना नाम ना लेकर के i word यूज़ करते हैं तो हमने noun की जगह पर एक word यूज़ किया i इसी तरह से है वी अगर दो ये दो से ज़्यादा लोग है और अपने लिए कोई बात कहें तो हम कहेंगे वी तो वी जो word है वे भी हम pronoun की जगह तारिके से यूज़ करते हैं यह नाउन की जगह पर यूज़ किया हमने वी word plural के लिए i का plural हो गया आपका वी यानि एक से ज़्यादा लोग है यदि हैं तो हम वहाँ पर यूज़ करेंगे वी इसी तरह यू, ही, दे ये जो भी words है ये यूज़ होते है person के लिए व्यक्ति के लिए तो यहाँ पर हमने example लिया है I like to play football यानि मुझे football खेलना पसंद है तो यहाँ पर I जो word हमने use किया है यह word यूज़ किया है as a pronoun किसी noun की जगे पर हमने अपना नाम न ले करके I कहके खुद को अगर बोला तो यह हुआ I और I क्या हुआ noun की जगे पर हमने इस word को use किया तो I जो है वो एक pronoun है next हमने लिया he gave me a book तो यहाँ पर उसने मुझे एक book दी तो उसने तो हमने नाम नहीं लिया लेकिन किसी person के बारे में बोला कि he तो यहाँ पर जो he word है वो क्या है pronoun है और इसको हमने use किया है किसी person के name की जगे पर तो यहाँ पर हुआ ही एक pronoun gave me a book तो उसने मुझे एक book दी तो किसको book दी मुझे तो मैंने अपना नाम नहीं लिया बलके मैंने कहा me तो यहाँ पर जो me word है वह भी एक noun की जगे पर यूज हुआ है तो यह भी एक pronoun है तो इस तरह के words जो कि कितनी person के लिए हम यूज करें in place of noun pronoun की तरह से इनको हम यूज करें इन words को तो वो होंगे हमारे personal pronoun जिनकी detail हम next वीडियो में जानेंगे next है आपका reflexive and emphasizing pronouns यहाँ पर हमारे पास words है myself, yourself, ourselves, himself इस तरह के words को भी हम as a pronoun यूज करते हैं तो इनको हम किस तरह यूज करते हैं इनको हम समझेंगे यहाँ पर हमने example ़िया he painted the house himself तो उसने अपना घर himself यानि himself का मतलब है खुद या सवियम तो अगर हमने कहा myself यानि मैंने खुद या मैंने सवियम Yourself यानि तुमने खुद या तुमने सयम Ourself यानि हमने खुद या हमने सयम या Himself उसने खुद या उसने सयम इस तरह से इनका meaning हुआ और यहाँ पर हम Inverse को जब यूज करते हैं तो इनको हम as a pronoun यूज करते हैं किस तरह से यह He painted the house himself उसने अपना घर खुद पेंट किया तो यहाँ पर जो Himself word है वह है आपका reflexive pronoun और ही आप हम पिछले जो sentences हैं इनमें जान चुके हैं ही क्या है आपका personal pronoun और Himself है यहाँ पर reflexive pronoun Next हम देखें I clean my shoes myself यानि मैंने अपने shoes खुद साफ किये तो यहाँ पर जो myself word है वह used हुआ as a reflexive pronoun अब हमने यहाँ पर दो terms यूज की हैं reflexive और emphasizing तो reflexive तो आपका simple हो गया He painted the house himself यानि उसने खुद अपना घर साफ किया उसने अपना घर खुद साफ किया इस तरह से हो गया आपका अब emphasizing में क्या होता है कि हम इनी words को use करेंगे लेकिन जब हमें इस चीज पर ज्यादा जोड देना हो कि हमने उस कारे को खुद किया उस चीज को खुद किया है तो हम उसके लिए use करते हैं emphasizing pronouns जिनने words तो सेम रहेंगे लेकिन इनको use करने का जो तरीका है वो बदल जाएगा इसका meaning क्या हुआ तब इसका meaning हुआ he himself painted the house यानि उसने खुद उसने खुद अपना घर पेंट किया उसने खुद घर को पेंट किया तो यहाँ पर उसने जोड देती हुए कहा है कि मैंने खुद ही यह कारे किया है यहां पर उसने इस चीज़ को कहा है कि मैंने अपना घर खुद पेंट किया, यहां पर यह भी हो सकता है कि उसने किसी के help दी है या अपनी बात को थोड़ी उसने कमजोरी से कहा है, यानि उसने एक normal way में कह दिया कि उसने खुद अपना घर पेंट किया, यहां पर उसने इस ब इस चीज से हमारा क्या यूज हुआ यहां पर यूज हुआ कि हमने हिंसेल्फ को यूज किया अपनी बात पर जोर देने के लिए इस बात को फोर्स फुली कहने के लिए कि हमने खुद इस कारे को किया है I myself clean my shoes यहां पर दोनुऊ sentences है I clean my shoes myself यैनि मैंने अपने shoes खुद साफ किये एक normal way हो गया और यहांपर जब हमने कहा I myself clean my shoes यानि मैंने सब्सक्राइब मैंने खुद अपने shoes साफ किये तो इस पर हमने क्या है जोर दिया है दो इस तरह के जो sentences है जिनमें अपनी बात को forcefully कहा जाए इस चीज को कहने के लिए कि मैंने खुद इस कारे को किया या उसने खुद उस कारे को किया या तुमने खुद वहां गए तो या तुमने खुद जूट बोला इस तरह के जो words होते हैं इस तरह के sentences हैं वो होंगे आपके emphasizing pronouns और जो words हैं इनमे same ही use होते हैं myself, yourself, ourselves यहाँ पर हमें ध्यान देना है self यदि हम use कर रहे हैं तो यह हुआ आपका singular और यहाँ हमने यदि use किया है self तो यह use होगा आपका as a plural next हम देखें demonstrative pronouns next हमारे example है demonstrative pronouns यहाँ पर हमारे कुछ words है this, that, these, those यानि यहाँ पर जो words है simple words है this, that, these, those यह जो words है simple words है जो कि point out करते हैं बताते हैं किसी भी चीज के लिए किसी भी सपोज हमने कोई भी आटिकल यह सपोज हमने pencil लिए book लिए bag लिया या flower है कोई भी article है कोई भी person है जिनको हमें point out करना है हम particular और उसके बारे में बात कर रहे हैं तो हम use करेंगे this, that, these, those इन में एक विशेस बात यह भी होती है, कि this use होता है हमारे निसदेक चीज के लिए जिनकी बारे में हम बताना चाहते है और that use होता है आपके जो तूर की चीजा होती है उनको अगर हम बताना बताने इंडिकेट करना चाते हैं to find out करना चाहते हैं तो उसके लिए है this is my pencil यानि यह है मेरी pencil है तो हमने point out किया है pencil को हम pencil के बारे में बताना चाहते है this is my pencil और यहां पर हमें यह भी रहान रखना है कि जो pencil है हमारे क्या है distance पर नहीं है बलकि नजदीक वाली जो चीज होती है उसको हम हम यूज करेंगे as a this next है that is your book यानि कोई दूर at a distance यादि कोई भी book है हमारे पास उसके बारे में हम बताने चाहते है that is your book तो यह हुआ आपका that जो कि at a distance यानि distance पर भी कोई भी articles हों कोई भी चीजे हो या कोई भी person है उनको को इंटिकेट हम पॉइंट आउट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम यूज करेंगे that next है indefinite pronouns तो indefinite जो कि हम नाम से ही समझ सकते हैं यानि कोई अनिश्यरी यानि particular हम किसी के बारे में नहीं कह रहें बलकि हम common कोई बात का है यहां हमने एक्जामपल यह हैं कि some, one, few, all, many, everyone, somebody इस तरह कि जो words है वो हम यूज करते हैं indefinite pronouns तो यहां पर हमने एक्जामपल यह है one cannot believe it यानि कोई भी इस पर believe नहीं करेगा विश्वास नहीं करेगा तो यहां पर जो one है वे है आपका indefinite pronoun क्यूंकि हमने एक particular किसी के बा बात कह दी next is someone is at the gate तो यहां someone जो word है आपका वह है indefinite pronoun तो someone यानि हम नहीं जानते कि कौन है लेकिन हां gate पर कोई है तो हम particular किसी के बारे में नहीं कह रहे कि कौन है हमने simple कहा someone is at the gate यहां दरवाजे पर कोई है तो यहां someone जो है एक indefinite pronoun हुआ next हम लेते हैं distributive pronouns तो distributive pronouns की wishes बात यह होती है कि इसमें हम क्या करते हैं कि दो यह 2 से ज्याद है हमारे पास person, place, articles, things इस तरह की चीज़ा हो सकती है और जिन में से हम क्या करते हैं कि किनी एक के बारे में यानि हम distribute करते हैं चीज़ों को यानि singular की तरह की तरह के हम उनको use करते ह यहां पर हम इनको हमने एक्जाम्पल लिए है इच आइदर नाइदर तो इस तरह के वर्ड्स हैं जो के हम distributed pronouns में यूज करते हैं तो यहां हमने एक्जाम्पल लिए है इच अफ तो बॉइस है यानि प्रत्येक लड़के में से कही सारे students में से कही सारे boys में से हमने प्रत्यक के लिए particular हर एक के लिए बात कहीं तो इस तरह से बना आपका distributed pronouns यहां पर हमें ध्यान दे रहा होगा क्योंकि जो boys हैं उन में से हम हर बच्चे के लिए कह रहेंगे उनके पास book है हर बच्चे के लिए हर लड़के के लिए हम बोल रहे हैं कि उनके पास book है तो इसको हम रखते हैं as a singular यानि यहां पर जो हमने helping verb use की है वो singular है तो distributed pronouns में क्योंकि जो बात है वो particular हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग कही जाती है तो इनको हम रखते हैं हमेशा singular में यानि जब भी हमारे पास इस तरह के words हो each, either, neither तो उनको जब भी हम वहां पर helping verb use करेंगे तो वो हमेशा singular में होगी क्योंकि हम वहां particular हर व्यक्ति क के लिए हर परसं के लिए हम अलग-अलग बात को कहते हैं हम next example लेते हैं neither of the pens writes well यानि pens मैंसे जो हमारे पास पैन है उन में से कोई भी अच्छे से नहीं चल रहा तो यहां पर जो पैन है वो एक से ज्यादा है दो भी हो सकते हैं और ना तो इन में से कोई भी पैन नहीं चल नहीं हम हर पैन के लिए अलग-अलग बात करें कि इन में से कोई भी अच्छे से नहीं चल रहा तो जो नहीं दर आपका word है यह हुआ आपका distributive pronouns next है interrogative pronouns हमारे पस कुछ इस तरह के words होते हैं जो हम question करने के लिए question पूछने के लिए जिनको हम यूज करते हैं तो यहां हमने example लिए what, who, which, whom इस तरह के words जो के हम question करने के लिए यूज करते हैं इनको हम कहते हैं interrogative pronouns यहां पर हमने example लिए which is your book यानि तुमारी book कौन सी है तो यहां which जो word है वह question पूछने के लिए यूज किया गया है तो इसको हम कहेंगे interrogative pronoun तो which जो word है वह interrogative pronoun हुआ next है who has broken the pen की तो pen किसने तोड़ा है किसने तोड़ा है pen को तो यहां पर who जो word है question करने के लिए यूज हुआ है तो यह हूआ आपका interrogative pronoun next है relative pronoun तो relative pronoun में एंपी example है आपके who whose whom that which इस तरह के word जो कि हम interrogative pronouns में यूज करते हैं लेकिन उनको हम यदि अलग तरीके से यूज करें तो वो होते हैं आपके relative pronouns तो उनको किस तरह यूज करते हैं इनको समझते हैं यह there was a king who lived in a palace तो there was a king एक राजा था who lived in a palace जो की तो यहा यहां पर who जिसका मतलब होता है कौन या किस ने तो यहां पर हमने जब बीच में यानि दो sentences को हमने जोड़ा किसकी help से who whose whom that which तो इनका जो meaning है वो change हो जाता है जैसे who जिसका मतलब होता है कौन लेकिन जब हमने दो sentences को join करने के लिए जोडने के लिए इस word को use किया तो इसका मतलब हुआ जो की इसी तरह हूस यानि किसका और यहां पर हमने यूज किया जब दो sentences को जोड़ने के लिए तो इसका मतलब हुआ जिसका या जिसके तो इस तारह से जो interrogative pronouns वाली जो words होते हैं इनको हम या जब भी दो sentences को जोडने के लिए बीच में जोइन करने के लिए यह होते हैं आपके relative pronouns तो बच्चों आज की वीडियो में हमने जाना kinds of pronouns जिसमें कि हमने personal, reflexive, demonstrative, indefinite, distributive, interrogative और relative यानि इन pronouns के बारे में जाना और इससे भी ज्यादे हम को क्या समझना है कि कौन-कौन से words हैं जिनको हम as a pronoun use कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम इन ही pronouns के बारे में detail में जानेंगे कि कौन-कौन से cases में कौन-कौन से words को हम use करते हैं